वर्ष दो हज़ार इक्कीस में कुल चार ग्रहण हैं, जिनमें से दो ग्रहण लग चुके हैं। वर्ष दो हज़ार इक्कीस का पहला सूर्य ग्रहण गुरुवार दस जून को हो चुका है। ये ग्रहण दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से शुरू होकर शाम छह बजकर इकतालीस मिनट पर समाप्त हुआ। भारत में ये सूर्य ग्रहण केवल अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख में ही आंशिक तौर पर दिखाई दिया। चलिए बताते हैं आपको कि अगला ग्रहण कब लगेगा और किन जगहों से दिखाई देगा। वर्ष दो हज़ार इक्कीस का दूसरा चंद्र ग्रहण उन्नीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को लगेगा। ये चंद्र ग्रहण आंशिक तौर पर दिखाई देगा। यूरोप के अधिकांश हिस्सों में, एशिया के अधिकांश हिस्सों में, ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया, उत्तर पश्चिम अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, प्रशांत, अटलांटिक, हिंद महासागर, आर्कटिक में चंद्र ग्रहण का नजारा देखने को मिलेगा। वर्ष का दूसरा सूर्य ग्रहण चार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को लगेगा। ये सूर्य ग्रहण पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा। चार दिसंबर को लगने वाला सूर्य ग्रहण दक्षिण ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका, अमेरिका के दक्षिण हिस्सों में, प्रशांत, अटलांटिक, हिंद महासागर, अंटार्कटिका में दिखाई देगा। बता दें आपको कि इससे पहले वर्ष का पहला चंद्रग्रहण छब्बीस मई दो हज़ार इक्कीस को लग चुका है, जो पूर्ण चंद्रग्रहण था। ये चंद्रग्रहण पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, प्रशांत, अमेरिका, अटलांटिक और हिंद महासागर के कुछ हिस्सों में दिखाई दिया था। भारत के पूर्वोत्तर राज्यों के कुछ हिस्से, पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों, ओडिशा के कुछ हिस्सों और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से चंद्रग्रहण देखा गया था। बता दें आपको कि चंद्रग्रहण तब होता है जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है, जिससे सूर्य की किरणें सीधे चंद्रमा तक नहीं पहुंच पाती है। इसके विपरीत सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच आ जाता है और सूर्य की किरणों को अवरुद्ध करके पृथ्वी पर छाया डालता है। चंद्र ग्रहण एक खगोलीय घटना है जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है और जब चंद्रमा धरती की छाया से निकलता है तो चंद्र ग्रहण पड़ता है। जब पृथ्वी सूर्य की किरणों को पूरी तरह से रोक लेती है तो उसे पूर्ण चंद्र ग्रहण कहते हैं, लेकिन जब चंद्रमा का सिर्फ एक भाग छिपता है तो उसे आंशिक चंद्र ग्रहण कहते हैं। बता दें आपको कि हमें पूरी जानकारी वेबसाइट और अन्य जगहों से प्राप्त हुई है। ये जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। Next nine spiritual report.